क्या कार्तिकार्या ने अक्षे कुमार को किया रिप्लेस हेरा फेरी 3 में कौन-कौन हिरोईन आएगी नजर राजू शाम और बाबू राओ की तिग्री में सेंध लगाएगा एक और बरा एक्टर हेरा फेरी 3 का बदल जाएगा नाम फिल्म से क्यों दूर हुए डैरेक्टर अनीश बजमी अब कौन कर रहा फिल्म हेरा फेरी 3 को डैरेक्ट हेरा फेरी 3 में विलन का किरदार निभाएगा ये सूपर हिट एक्टर कहानी में आएगा मज़ेदार ट्विस्ट जानिए लेटेस्ट अपडेट आखरकार लोगों का इंतिजार खत्म हुआ हेरा फेरी फिल्म सीरीज के लवर्स काफी खुश है क्योंकि हेरा फेरी 3 की सूटिंग शुरू हो चुकी है लेकिन इस फिल्म को लेकर कई सारे सवाल लोगों के मन में दौड रहे हैं कई मीडिया रिपोर्ट द्वारा दावा किया जा रहा है कि कारती कारिया ने अक्षे कुमार को रिप्लेस कर दिया है और अक्षे कुमार की जगह अब फिल्म में कारती कारिया नजर आएंगे वहीं एक इंटर्व्यू में डारेक्टर अनीश बजमी ने भी कहा था कि अक्षे कुमार को फिल्म की स्क्रिप्ट पसंद नहीं आई वे इस्क्रिप्ट के खिलाफ हैं अब ऐसे में हेरा फेरी लवर्स पारिशान है कि क्या उन्हें फिल्म का ओरिजनल काश्ट नहीं देखने को मिलेगा इसके अलावा फिल्म में तीन हॉट एक्टरस को भी रखा गया है वहीं अगर विल्म की बात करे तो राजू श्याम और बाबू राओ की तिगरी जोरी में सेंध लगाने के लिए एक बड़ा एक्टर विल्म का किरदार निभाने वाला है आईए जानते हैं और क्या है फिल्म को लेकर लेटेश्ट अपडेट सबसे पहले बात करते हैं कारती कारियन की दरसल इस बारे में डायरेक्टर अनीश बजमी ने कहा था कि वह कई बार प्रोड्यूसर फिरोज नाडियाड वाला से मिले लेकिन उनके पास कोई धंग के स्टोरी नहीं थी और ना स्क्रिप्ट इसके खिलाफ आकर अक्षे ने फिल्म में काम करने से इनकार कर दिया था साथ ही उन्होंने भी इस फिल्म को डारेक्ट करने से मना कर दिया अब खबर आ रही है कि फिल्म का निर्देशक फरहाद सामजी करेंगे ऐसे में अक्षे की जगा कार्तिक को चुना गिया लेकिन हम आपको बता दे कि कार्तिक अक्षे को रिप्लेस नहीं कर रहे हैं बलकि कार्तिक अपने एक अलग किर्दार में नजर आएंगे अब बात कर लेते हैं उस एक्टर की जो फिल्म में विलन का धांसू रोल निभाएंगे फिल्म हेरा फेरी 3 में अक्षे कुमार, सुनील से टी और पड़ेश रावत यानि की राजू, शियावाम और बाबु राओ, गणपत राओ आप्टे के रोल में दिखेंगे बॉलिवुट के लेटेश्ट रिपोर्ट की माने तो संजोय दत इसमें विलन के रूप में दिखेंगे उनका चरित्र अंधा और अजीब होगा, जो हेरा फेरी के पागलपन को और बढ़ा देगा अब एक सीक्रिट जानकारी, फिल्म हेरा फेरी 3 में किन हिरोईनों के नाम सबसे आगे चल रही है फिल्म में टोटल तीन एक्ट्रेस काश्ट करती निजर आएगी, जिसमें सबसे पहला नाम दिशा पाटनी का आ रहा है दूसरे नमबर पर रश्मी का मंदाना और तीसरे नमबर पर कीरती सिनन का नाम जोड़ा जा रहा है एक और टॉप सीक्रिट ये भी है कि फिल्म हेरा फेरी 3 का नाम भी बदला जा सकता है फिल्म हेरा फेरी 3 का नाम हेरा फेरी 3 नहीं बलकि डायरेक्टर इसका नाम हेरा फेरी 4 रखने का सोच रही है अब आपको क्या लगता है फिल्म चलेगी या पिटेगी हमें कमेंट कर बताएं